Hello students, welcome to Global Online, this is Ankitab Sode, so paper 1 preparation में आज हम discuss करेंगे Teaching Aptitude का एक important topic जिसका नाम है Teaching Aids, यानि कि ऐसी कौन-कौन सी चीजे हैं जो कि as a teacher आपको अपनी teaching को बहतर बनाने में मदद करती है एक्जाम में कई बार इससे match the following type के questions आते हैं, तो उनी सब चीजों का ध्यान रखते हुए शुरू करते हैं आज के session को आज के साथ ये है Teaching Aptitude का Complete Syllabus UGCnet के according, आज जो हम discuss करेंगे वो topic बहुत important है बट यहाँ पर आपको syllabus में अलग से कहीं नहीं मिलेगा सो बढ़ते हैं अपने topic पे जिस पे की सबसे पहले हम देखेंगे कि Teaching Aids यानि की शिक्षन सहायक समगरी exactly होता क्या है अब देखो students इसके नाम से clear है Teaching Aids यानि की शिक्षन को एक teacher जैसे कि अभी मैं आप लोगों को पढ़ा रही हूँ तो वो कौन-कौन सी चीज़े हैं जो की मुझे help करती हैं आप लोगों तक मैं अच्छा knowledge पहुंचा सकूँ आप लोगों तक मैं अपनी teaching skills अच्छे से पहु चौक होता है, डस्टर होता है, benches होते हैं, school होता है, classroom होते हैं, notebook है, pen है ये सारे के सारे offline batch में एक teaching aids के रूप में काम करते हैं वहीं दूसरी तरफ अगर हम online classes की बात करें जैसा कि आप अभी मेरी class अटेंड कर रहे हो यहाँ पे teaching aids हैं जैसे कि मेरा laptop है, मेरा internet connection है, मेरे प books होगी, knowledge होगया, ये internal चीज़ें आती हैं, लेकिन outside से external चीज़ें कौन सी हमें help करती हैं, वो यहाँ पे हम इसके बारे में बात करते हैं Paper 1 के best preparation के लिए complete course में लेकर आई हूँ, जो कि examination के difficulty level, latest questions के pattern and previous year examination के analysis के हिसाब से बनाया गया है इस course में students daily live lectures के साथ आपका 100% syllabus exam से पहले cover करवाने की surety दी जाती है, बहुती easy language में real life examples के साथ पहले आपके concepts clear करवाय जाएंगे उसके बाद आपको practice के लिए previous year questions और expected mcqs दिये जाएंगे ताकि आपको ये भी clear idea हो जाए कि जो आपने पड़ा है उसमें से कैसे questions exam में आते हैं, full syllabus mock test है जिसमें से कि guaranteed hazardous questions exam में देखने को मिलेंगे ही इसके लिए एक new batch हम start कर रहे है जो कि Monday से start हो जाएगा आप सभी students बिना देरी किये given numbers पर contact करके इसको join कर सकते हो and इससे पहले free videos देखनी है तो global online आपको जरूर डाउनलोड कीजिए, store section पर search bar में course का नाम लिखने के बाद आप content पर click करोगे आपके सामने free demo videos है, complete paper one का मेरा course आपको मिल जाएगा जिसके अलावा extra आपको कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं रहेगी तो students ये best course है आपके लिए जो कि आपको मदद करेगा paper one में easily 100 में से 80 प्लस score करने में आपको बिल्कुल परिशान नहीं होना है बस given numbers पर whatsapp के through contact कर लीजिए तो इसमें जितनी भी statements आपके सामने हैं ये as it is exam में पूछी गई थी तो देखते हैं इसमें क्या लिखा है अब देखो जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि teaching aids में अभी मैं pen tab use कर रही हूँ इससे क्या हो रहा है आप लोगों का थोड़ा सा attention में गेन कर पा रही हूँ कैसे अगर मैं pen use ना करूँ पहले तो वो students होगे जिनको पता ही नहीं चलेगा कि मैं कहां से कौन सा point पढ़ रही है दूसरा अगर मैंने आपको कोई चीज समझानी है मालीजे किसी graph की हम बात कर रहे हैं कि graph ऐसा है और ये इस level पे up down up down जाता है तो without pen without ये teaching aids मैं कैसे आप लोगों को समझाओगी offline batch की बात करें बहुत सी चीज़े ऐसी होती है जो कि without chalk duster इसके नहीं समझाई जा सकती ठीके तो वो यहाँ पे यही बोला है कि इसका main objective है कि students को involve करना इससे students interact हो सकते हैं हमारे साथ and faster learning जैसे जैसे हम आपको images के साथ, graphs के साथ, board पे कुछ draw करके बताते हैं वैसे वैसे आप लोग अच्छे से और जल्दी समझ सकते हों next statement में बोला गया है teaching aids produce a mental image for certain concepts and develop an interactive experience for learning inside them अब जैसे माल लीजे मैं आप लोगों को ये चीज़ आपने notice की होगी अगर आप हमारे regular students हो, तो मैं आपको बहुत बार बताती हूँ कि ये एक teacher है, यहाँ पे ये बहुत सारे students है teacher एक student को evaluate करते हैं, जैसे मैं ये topic माल लो आपको करवा रही हूँ अब मैंने इस तरह से यहाँ पे teacher draw कर दिया, यहाँ पे मैंने students draw कर दिये तो ये क्या कर रहा है, teaching aids की help से एक mental image आप लोग बना रहे हो कि ये concept ऐसा हो सकता है, इस से क्या होगा, आप लोग और जादा interact हो बाओगे और जल्दी से चीजों को समझ पाओगे वही यहाँ पे लिखा है, it is helpful for students to become more involved they can easily grasp the topic being taught यानि कि छात्रों के लिए अधिक शामिल होने में ये मददगार है वो आसानी से पढ़ाये जा रही विशे को समझ सकते हैं next point यहाँ पे बोला गया है, aids are the much better method for learning because they relate textual matter with visual, audio and videos thus enhance the learning in the meaningful way so अब जैसे हम कुछ भी यूस ना करें pen यूस नहीं कर रही, मैं blackboard यूस नहीं कर रही, मैं chalk यूस नहीं कर रही नहीं मैं आप लोगों को maths, मैं आपको math पढ़ा रही हूँ नहीं मैं notebook में समझा रही, नहीं white और blackboard में समझा रही हूँ तो क्या होगा, तो आप लोग नहीं समझ पाओगे, कैसे समझोगे सो ये सारी चीज़ें, जैसे कि audio, video, ये सारी चीज़ें help करती है एक student को जलदी concept समझने में, वैसे ही बाकी के teaching aids में students को हमेशा help करते हैं right, so I hope यहां तक का concept आप लोगों का बिलकुल clear है and यहां पे एक और चीज़ मैं बताना चाहती हूँ ये जैसे कि हमारा lecture number 14 है so previous lecture जो था, जिसमें कि हमने discuss किया था types of evaluation ठीक है, so वहां पे students आपको पता होगा कि video के बिलकुल शुरू में ही मैंने आप लोगों के साथ question शेयर किया था, जिसमें कि formative, summative, norm reference and criterion referenced जो है types पूछे गए थे evaluation के so उसका answer में आपको comment में करने को कहा था, so उसका answer बहुत से students ने दिया भी है लेकिन बहुत से students का answer गलत है, उसका right answer था option number one so description box में आप लोगों को उस video का link मिल जाएगा, वापस जागे उस video को देखो first question को देखो, option number one, there is the right answer अब बात करते हैं कि इसकी need क्या होती है, right, teaching aids की क्यों जरूरत होती है so teaching aids help in retaining concepts more permanently for those students who have the tendency to forget frequently so बहुत से students ऐसे होते हैं जो चीज़ें जल्दी भूल जाते हैं तो उन लोगों के लिए teaching aids हमेशा helpful रहते हैं अब जैसे माल नीचे में आप लोगों को कल के ही lecture के अगर बात करते हैं तो मैंने पहले ही बताया था कि formative, sorry, normed referenced और criterion referenced evaluation में बहुत से students confused होते हैं and exam में भी question ऐसा पूछा जाते हैं कि students नहीं भी confused हों तो भी हो जाएंगे तो वहां पे मैंने आपको image की help से दो photos लगाई थी उसकी help से concept समझाया था तो इस तरह से ये क्या था, वो image क्या थी, वो एक teaching aid थी ठीक है, तो इससे उन students को बहुत help मिलती है जो कि चीज़ें जल्दी भूल जाते हैं अब आप लोगों को याद होगा, जब भी हम लोग स्कूल में पढ़ते थे तो हमें globe की help से या फिर chart में map बना होता था इंडिया का map, उसकी help से बताया चाता था कि कौन से city कहां है, कौन सा state कहां है तो ही आज हम जैसे मैंने अभी map बोला तो आपने उसको visualize जरूर किया होगा मैंने कोई city बोला जैसे कि मैंने बोल दिया कि New Delhi हमारे capital है Delhi हमारा capital है तो आप लोगों ने वहाँ पे उसको visualize कर लिया होगा कि ये ये इंडिया का map है, यहाँ पे डेली है यहाँ पे कश्मीर है, इस तरह से आपने देख लिया होगा तो ये चीजें कैसे आपने recall कर पाए आप लो क्योंकि वहाँ पे उस समय आपके teachers ने आपके parents ने teaching aids के रूप में map को use किया था chart को use किया था right, so I hope अभी ये concept आपका बिलकुल clear हो चुका है इस chart और globe वाले example के साथ next हम बात करते हैं, next need है teaching aids can motivate the student for learning and encourage to develop deep insights of the matter यानि कि किसी topic को और जादा गहराई में समझने के लिए ये help करता है, फिर से मैं वही example आपके लिए लेकर आती हूँ जैसे कि मान लीजे, मैं आप लोगों को कुछ world map से related कुछ बताना चाहती हूँ आप लोगों को अगर मैं ऐसे बताओं कि ये ऐसे इंडिया है इंडिया के साथ में पाकिस्तान है, उसके साथ में दूसरी तरफ आपको चाहिना मिल जाएगा तो इस तरह साप imagine नहीं कर पाऊँगे लेकिन वही उसी चीज़ को अगर मैं आपको globe की help से समझाऊँ आपके सामने class में globe लेकर आओ तो students कितने interest के साथ देखेंगे उस matter पे और जादा interest उनको बढ़ेगा वो देखते देखते उसको बार-बार देखेंगे गोल-गोल खुमाके देखेंगे और countries को भी search करेंगे इस तरह से वो चीज़ें और अच्छे से याद रख सकते हैं so teaching aid ही है ये एक example teaching aids are helpful for students in increasing their conceptual thinking किसी concept को समझने के लिए teaching aids एक best example है एक best method है and also teaching aids help to increase the learning faster and accurate ये चीज़ इन आपको बता चुकी हूँ कि जल्दी से हम चीज़ों को सीखते हैं बिलकुल accuracy के साथ हमारे mind में उस चीज़ के एक image बन जाती है जिसको हम कभी नहीं पूर सकते right अब next बात करते हैं types of teaching aids की ये एक ऐसा topic है एक ऐसा section है जहां से हर साल exam equation पूछा जाता है या तो basic definition आएगी या फिर types आएगे so traditional aids की बात करें जैसे की पहले books के साथ बताया जाता था periodicals, blackboard, chalkboard, whiteboard ये सारे teaching learning aids होते थे अभी हम लोग visual aids को ज्यादा use करते हैं तो इसमें figures हैं, charts हैं, poster, model, graph and any other type of graphics such as diagrams, cartoon, infographs, cutouts, bulletin board, flannel board, globe, object, picture, map, etc ये सारे visual aids हैं visual aids का मतलब होते हैं जो चीज़ हमारे सामने हैं हम उसको touch करके देख सकते हैं इसका best example मैं बार-बार आपको globe ही बता रही हूँ अब जैसे अगर हम लोग history की बात करें कि मान लीजे history का कोई topic है मैं आपको समझाना चाती हूँ लेकिन नहीं students समझ पा रहे and in case अगर वो area जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं वो किसी particular चीज हमारे बिलकुल आसपास है तो हम अगर students को वहाँ ले जाकर के उस चीज के बारे में बताएंगे उनको वहाँ जाकर के वो दिखाएंगे जैसे कि मान लीजे हम रानी लक्षमी भाई की बात करते हैं तो अगर मैं वहाँ पर एक story की तरह आप लोगों को बताऊंगी ठीक है अगर मैं एक role play करके आप लोगों को बताऊंगी एक act करके आप लोगों को बताऊंगी कि रानी लक्षमी भाई क्या थी कैसे कैसे था एक movie के रूप में आपको वो चीज़ें दिखाई जाएं तो आप हमेशा याद रख सकते हो otherwise वो चीज़ें difficult होती हैं तो यह सारे आती है visual aids या फिर उसको हम audio visual aids भी बहुते हैं देखो यह film है यह television है यह सारे audio visual aids के अंदर आते हैं जो भी मैंने अभी आपको बताया है सिर्फ audio aids में आता है जैसी की teaching machine, radio, tape, recorders यह सारी चीज़ें अभी जैसे मैं आप लोगों को यह सारी चीज़ें draw करके बताती हूँ highlight करके बताती हूँ अगर मैं यह ना करूँ मैं सिर्फ चीज़ों को पढ़ती चलूँ ठीक है जो सामने लिख है बस read करते जा रही हूँ और आगे निकलती जा रही हूँ तो यह भी एक audio aid हो जाएगा अभी तक यह audio visual aid चल रहा है ठीक है so visual aid होता है motion pictures, projector यह सारी चीज़ें right so I hope यहां तक का concept जो है वो बिलकुल clearly आप लोग सभी students समझ चुके हो so I hope आज का यह lecture आपको पसंद आया है and जो भी concepts मैने आपको बताएं है वो clear हो चुके हैं आपके सामने so paper 1 या paper 2 के किसे भी course किसे भी study material की जादा ज़ानकारी के लिए screen पर दीगे number पर contact जरूर कीजेगा so thank you so much for watching this video and I wish you all the way